इसके लिए पानी आटोमेटिकली फिल्टर करता है ठंडा करता है और लोगों ने रेफिजियेटर का पानी टूटली बंद कर दिया था पहिने के लिए और कि करोना का टाइम गला पकट रहा था खांसी चुकाम उससे अटके चुपानी से खांसी चुकाम से हर एक इनसान को निजात मिली और फाइदे भी मिलें इसके एक आरिवेदिक उच्टी थावित हुई एक जमाना था जब लोग मिट्टी के बरतनों का इस्तेमाल किया करते थे लेकिन वक्त बदला और जमाना ऐसा हाया कि जब स्टील फाइबर ताबे और देगर चीजों का इस्तेमाल होने लगा लेकिन अभी भी चौक चौराहों पर मिट्टी के बरतनों की दुकान नजर आ जाती है अभी भी इसके अच्छे खासे खरीदार नजर आ जाएंगी दरसल मटके के पानी के खुसूसियात में पानी का ठंडा रहना अहम है जम्मु कश्मीर के सर्माईदारुलहकूमत जम्मु शहर के खास इलाके में मुखतलिफ मकामात पर आज भी मिट्टी के बरतनों की खरीदारी देखने को मिलती है जहां लोग मुखतलिफ चीजों स्टेल, प्लास्टिक, शीशे और मिट्टी वगएरा के बने हुए बरतनों में खाते पीते हैं ताहां मिट्टी के बरतन में खाने पीने के अपने फवायद है संस्क्रिती भूल चुके हैं पहले, पहले टाइम तो सब कुछ पानी का मटका, पानी के भरतन, पानी का हर चीश पानी की होती थी अब फिर वो अपनी संस्क्रिती लोग बापीस आ रहे हैं, लोगों को अच्छा लग रहा है, लोग बहुत ज़ला पसंद कर रहे है दुकानदारों के मताबिक करोना के वक्त में मिट्टी के बरतनों की खरीदारी में मजीद इजाफा हुआ है उनका कहना है कि फिरिज के पानी से गला पकरता था, सरदी जुकाम भी होता था जिसके सबब लोगों ने फिरिज का पानी तरक करके मटके की पानी का इस्तिमाल करने लगे और उन्हे सरदी जुकाम से निजात मिले क्योंकि मटके का पानी आटमेटिकली पानी को फिल्टर करता है खुबसूरत मिट्टी के बरतनों की खरीदारी लोग अभी भी करते हैं खरीदारों के मताबिक मिट्टी के बरतन में पका हुआ खाना हमारी सहत पर गहरे असरात मुरत्ब करता है और तबयात के माहरीन आज भी खाना पकाने के लिए मिट्टी के बरतन तज्वीज करते हैं क्योंकि मिट्टी के बरतन में पका हुआ खाना ना सिर्फ सिहत के लिए फाइदे मंद है बलकि मिट्टी के बरतन का खाना जायके में भी धात के बरतन में पके खाने से ज्यादा लजीज होता है बलकि मिट्टी के बरतन में रखा हुआ पानी पीना पसंद करते हैं लोगों का कहना है कि मिट्टी के बरतन में पानी जखिरा करना एक बेहत Κ तरीका है मित्डी के बरतनों से न particular पानी ठंड़ा होता है बलकि वह जमीन के अनासिरे शिवा भी हती है मित्डी के बरतन आप लड की बनियात सरदी को नहीं मुंतकिल करते हैं मित्डी के बरतन का यह म्यार अनुखा है और किसी दूसरे कंटेनर में वही मियार नहीं है जम्मू से अश्रफ गनाई की खास रिपोर्ट